हेलो फ्रेंड्स, आज के इस नए वीडियो में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, एक इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट के द्वारा एक रिसर्च किया गया और उस रिसर्च में से जो डेटा सामने आया है वो बहुत ही चौंकाने वाला है, चौंकाने वाला भी है और बहुत ही आप कह सकते हैं कि दुखद समाचार भी है जर्नलिस्ट के लिए, जर्नलिज्म के लिए india में बहुत बेकार कह सकते हैं। आप जो भी जिस भी नेगेटिव शब्द का इस्तेमाल करना चाहते हैं इस वक्त आप कर सकते हैं इस डेटा को, खासकर इस डेटा को लेकर और जर्नलिज्म और जर्नलिस्ट को लेकर। दोस्तों, उस इस रिसर्च में क्या निकल कर सामने आया है कि 67 journalist arrested, detained, questioned in India in 2020 for their work. अब दोस्तों, इसमें सिर्फ 2020 का ही नहीं बताया गया है, पिछले 10 सालों का बताया गया है कि भारत में ज-, कितने ऐसे जर्नलिस्ट हैं जिनको अरेस्ट किया गया है और 2010 से लेकर 2020 तक का इसमें डेटा है। तो सो दोस्तों, चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और डिटेल में जानते हैं इस पूरे रिसर्च के बारे में। लेकिन दोस्तों, उससे पहले मैं आपको और Right To Freedom, जो कि हमें हमारा फंडामेंटल राइट है, जो कि constitution में लिखा हुआ है, हमें constitution के द्वारा दिया गया है Right To Freedom. अब Right To Freedom के अंदर कई सारे हमको फ्रीडम मिला हुआ है, जैसे कि right to freedom of speech and expression, और भी है जैसे right to assemb-, assemble peacefully and without arms, right to form association, right to move freely throughout the territory of India, right to reside and settle in any part of the territory of India. ऐसे करके कई सारे राइट हमको दिए हुए हैं। और अगर हम right to freedom of speech and expression को थोड़ा सा डिटेल में जाने तो वहाँ पे freedom of press and freedom to know about government activity भी इंक्लूड है। तो दोस्तों, ये बताना इसलिए ज़रूरी था क्योंकि हम यहाँ पे, अ, प्रेस के बारे में बात कर रहे हैं, जर्नलिस्ट के, अ, freedom of press के बारे में बात कर रहे हैं, तो ये बताना ज़रूरी था कि ये हमारा राइट है, ये हमको किसी से मांगने की ज़रूरत नहीं है, चाहे सरकार किसी की भी हो, किसी पार्टी की हो, हमें उनसे मांगने की ज़रूरत नहीं है। Right to freedom of speech and expression और उसके under freedom of the press, freedom to know about government activity, ये हमारा अधिकार है, हम जान, जान सकते हैं। अब चलिए इस डेटा के बारे में बात करते हैं। In ominous news for free expression and media in India, a study has found that 154 journalists were arrested, detained or interrogated between 2010 to 2020, and 40% of these cases were reported in 2020 alone. यानी कि एक ही बहुत ही अशुभ, आप कह सकते हैं, ओमिनियस का मतलब होता है अशुभ, और जर्नलिस्ट और एक्सप्रेशन ऑन मीडिया इसके लिए है, क्योंकि पिछले 10 सालों में 2010 से लेकर 2020 के बीच में भारत में एक सौ चौवन यानी कि 154 जर्नलिस्ट को अरेस्ट किया गया, डिटेंड किया गया और उनसे क्वेश्चन किया गया, और उसमें भी 40% जो केसेस हैं वो 2020 में ही अकेले आए हैं।
फर्दर नौ फॉरेन जर्नलिस्ट को भी अरेस्ट, इंटरोगेशन और इन सबको फेस करना पड़ा है, डिटेन किया गया है और उनके एंट्री को बैन किया गया है india में इस दस साल के दौरान। और दोस्तों india जो है वो साल दर साल freedom और safety of major safety of journalist and freedom of expression in the country, इस इस रैंकिंग में, इस लिस्ट में india साल दर साल स्लिप करता जा रहा है, यानी कि उसका जो रैंकिंग है वो और ज़्यादा ख़राब होता जा रहा है। उस रैंकिंग के बारे में भी हम बात करेंगे अगले स्लाइड में। और दोस्तों और फिजिकल असल्ट भी किया जा रहा है जर्नलिस्ट के ऊपर। एक सौ अंठानवे ऐसे अटैक रिकॉर्ड किए गए 2014 से लेकर 2019 के बीच में। अब दोस्तों 2010 से लेकर 2020, अभी मैंने आपको बताया कि 2010 से लेकर 2020 के बीच में एक सौ चौवन जर्नलिस्ट को अरेस्ट किया था, डिटेन किया गया था और इंटरोगेटेड किया गया था। अब उस 154 में से 73 जो है वो सिर्फ और सिर्फ बीजेपी रूल्ड स्टेट से आए हैं, यानी कि आउट ऑफ 154 73 जो है वो बीजेपी रूल स्टेट से आए हैं और अनदर 30 इन 73 के अलावा 30 केसेस ऐसे भी हैं जो कि उन स्टेट से आए हैं जहाँ पे बीजेपी और जो बीजेपी के सहयोगी उस राज्य को चला रहे हैं, वहाँ पे उनकी सरकार है, यानी कि एनडीए की जहाँ सरकार हो। कुल मिला के एक सौ चौवन में से 100 के करीब, 100 से ज़्यादा जो केसेस आए हैं जहाँ पे कि किसी जर्नलिस्ट को अरेस्ट किया गया है, डिटेन किया गया है, उसमें एक सौ चौवन में से 100 से ज़्यादा बीजेपी रूल स्टेट से आए हैं। और अगर हम बीजेपी रूल स्टेट की ही बात करें तो उत्तर उत्तर प्रदेश जो है वो इसमें टॉप पे है विथ 29 केसेस, यानी कि सबसे ज़्यादा जो है वो उत्तर प्रदेश से केस सामने निकल कर आया है जहाँ पे कि freedom of speech को दबाया जा रहा है, freedom of press को दबाया जा रहा है और जहाँ पे कि एक जर्नलिस्ट को उसके काम के लिए, उसके प्रोफेशन के लिए उसको अरेस्ट किया जा रहा हो, डिटेन किया जा रहा हो, तो इस लिस्ट में उत्तर प्रदेश सबसे ऊपर है। लेकिन दोस्तों सबसे ज़्यादा चौंकाने वाला जो डेटा है वो ये है कि 40% 2020 में आया है ये केस और डेढ़ सौ यानी कि एक सौ चौवन जो केसेस आए हैं जहाँ पे कि अरेस्ट डिटेन किया गया उसमें से 100 से ज़्यादा जो है वो बीजेपी रूल्ड या फिर एनडीए रूल स्टेट से सामने निकल कर आए हैं। अगर हम 2010 से 2014, क्योंकि उस वक्त यूपीए की सरकार थी जिसको कांग्रेस लीड कर रही थी, तो अगर हम उनके परफॉर्मेंस की बात करें तो उस वक्त 2010 से लेकर 2014 तक सिर्फ और सिर्फ 19 केसेस ही रिकॉर्ड किए गए जहां पे कि किसी जर्नलिस्ट को अरेस्ट और डिटेन किया गया हो, और 19 जो है वो 4 सालों का डेटा है। लेकिन उसके बाद हर साल 2014 के बाद से हर साल डबल डिजिट में ये केसेस आने लगे 2017 के बाद से।
अब दोस्तों एक और यहाँ पे रैंकिंग है press freedom index. दोस्तों ये पेरिस बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन इस रैंकिंग को हर साल रिलीज करती है और इसकी शुरुआत हुई थी 2002 में। अब दोस्तों यहाँ पे आप एक चीज़ नोट कीजिए कि भारत का जो 2000 पिछले साल का जो रैंकिंग है press freedom index, उसमें भारत की रैंकिंग जो है वो 142 है। इसकी शुरुआत कब हुई थी इस रैंकिंग की? तो 2002 में हुई थी और तब भारत की क्या रैंकिंग थी? 180 थी, सॉरी 80 थी। अब वहाँ से दोस्तों 80 रैंकिंग से भारत फिसल कर अब कहाँ तक पहुँच चुका है वो आप देख सकते हैं, 2020 में 142वें रैंकिंग पे पहुँच चुका है। और मैंने वीडियो के शुरुआत में भी कहा था कि भारत उस रैंकिंग में स्लिप कर रहा है धीरे धीरे और नीचे जा रहा है, जो कि एक अच्छा साइन नहीं है जर्नलिस्ट और जर्नलिज्म के लिए। अब दोस्तों 2019 में देखिए एक सौ चालीसवें पैदान पे थे, 18 में 138 पोजीशन पे थे, 2017 में 136 पे थे, 2016 में 133 पे थे। तो दोस्तों आपको एक ट्रेंड दिख रहा है कि साल दर साल india जो है इस रैंकिंग में नीचे ही गिरता जा रहा है। 2016 के बाद से देखिए आप 133, 136, 138, 140, 142। और दोस्तों अगर मैं टोटल बात करूं 2014 के बाद, 2014 में क्योंकि मोदी जी की सरकार आई थी, बीजेपी तब से पावर में है, तो आप 2014 के बाद से देखिए जो हमारा रैंकिंग रहा है वो मोर और लेस 140 के आसपास रहा है। वहीं अगर आप पहले का कंपेयर करें पिछले कुछ सालों का, तो आप देख सकते हैं 2002 हो या 2006, 5, 8, इस दौरान भारत का जो रैंकिंग रहा है वो मोर और लेस 100 से 110 के बीच में रहा है, मैक्सिमम 120 तक गया है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि उस वक्त भी हमारा रैंकिंग जो था बहुत अच्छा था, क्योंकि आप हंड्रेड से टॉप हंड्रेड से बाहर हो आपका रैंकिंग वैसे ही बेकार होगा। लेकिन सबसे ज़्यादा जो चिंता का बात है वो है 2014 के बाद से, क्योंकि 2014 के बाद आप देख सकते हैं कि हमारा रैंकिंग किस तरीके से नीचे फिसलता जा रहा है। और दोस्तों आप ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जब 2021 के एंड में ये रैंकिंग आएगा तो शायद हम 142 से भी नीचे स्लिप कर गए होंगे। अब दोस्तों हम अब बात करते हैं अपने पड़ोसी मुल्कों के बारे में कि उनका क्या रैंकिंग रहा है press freedom index में। तो दोस्तों आप देखिए भूटान हमसे कहीं बेहतर पोजीशन पे है, सिक्सटी सेवेंथ, नेपाल एक सौ बारहवें नंबर पे है, अफगानिस्तान 122 नंबर पे, श्रीलंका 127 नंबर पे। अब देखिए दोस्तों ये हमारे नेबर है, नेबरिंग कंट्री है, पड़ोसी देश है, पड़ोसी मुल्क है, और ये हमसे बेहतर कर रहे हैं freedom press index में। भूटान सड़सठवें पैदान पे है, नेपाल एक सौ बारहवें पे है, अफगानिस्तान जहाँ पे कि इतना ज़्यादा वहाँ पे वायलेंस होता है उसके बावजूद भी देखिए कि 122 रैंकिंग पे है वो। श्रीलंका भी हमसे अच्छा है 127, पाकिस्तान का वन फोर्टी फिफ्थ रैंक है और बांग्लादेश का 151 है। तो दोस्तों कहीं ना कहीं इस रैंकिंग में, किस रैंकिंग में, press freedom index के रैंकिंग में हम बांग्लादेश और पाकिस्तान के साथ खड़े हुए दिखाई दे रहे हैं, और श्रीलंका, अफगानिस्तान, नेपाल, भूटान कहीं हमसे बेहतर पोजीशन पे हैं। अब दोस्तों क्योंकि मीडिया को जो प्रेस है इसको कहा जाता है fourth pillar of democracy. Democracy का ये चौथा स्तंभ है। और जिस तरीके से democracy, freedom of press, press freedom index को जो भारत में जिस तरीके से उस पर हमला किया जा रहा है वो बहुत ही चौंकाने वाली बात है। और हमारा जो रैंकिंग है वो साल साल दर साल हम नीचे ही फिसलते चले जा रहे हैं। और दोस्तों इससे भी जो बुरी बात है वो ये है कि अभी आप सबने न्यूज़ में देखा होगा कि अर्नब गोस्वामी न्यूज़ में काफ़ी चर्चे में थे। क्यों चर्चा में थे? क्योंकि उनको अरेस्ट किया गया था एक सुसाइड के केस में, जो उनकी वजह से मतलब उनके ऊपर एफआईआर दर्ज करवाया गया था कि उनकी वजह से सुसाइड किसी ने किया है। तो जब उनको अरेस्ट किया गया तो उस वक्त बीजेपी के जो बड़े-बड़े लीडर्स थे उन्होंने, इंक्लूडिंग द होम मिनिस्टर, जो हमारे कंट्री के होम मिनिस्टर हैं, उन्होंने भी कहा कि ये महाराष्ट्र सरकार ने ये गलत स्टेप उठाया है, ऐसा नहीं करना चाहिए था, एक जर्नलिस्ट के फ्रीडम को कर्ब नहीं करना चाहिए, उसको नहीं दबाना चाहिए। लेकिन दोस्तों यहाँ पे बात नोट करने वाली बात ये थी कि अर्नब गोस्वामी को उनके प्रोफेशन के लिए अरेस्ट नहीं किया गया, तो उनको उनके प्राइवेट पर्सनल मतलब उनका जो केस था वो उनके प्रोफेशन से हटके था, उनको सुसाइड वाले जो केस में उसमें उनको अरेस्ट किया गया था। लेकिन फिर भी जो बीजेपी रूल स्टेट है या बीजेपी के लीडर हैं उन्होंने कहा कि एक जर्नलिस्ट की आज़ादी को दबाया जा रहा है। लेकिन दोस्तों एक सौ चौवन जो केसेस आए हैं इसमें बीजेपी ने या बीजेपी के जो लीडर्स हैं उन्होंने कहीं कुछ सवाल नहीं उठाया है। और यहाँ पे बीजेपी को अपने अंदर इंटर क्वेश्चन करना होगा खुद से कि उन्हीं के स्टेट में इतने क्यों अरेस्ट किए जा रहे हैं। यूपी टॉप पे है विथ 29 ऐसे केसेस हैं। तो दोस्तों यहाँ पे एक तरफा इशारा किया जा रहा है कि जब से भारत बीजेपी के पावर आने के बाद जो फ्रीडम इंडेक्स है, press freedom index है, उसमें भारत का जो रैंकिंग है वो बिगड़ता जा रहा है। और हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आने वाले जो टाइम में जो हमारा रैंकिंग है वो और नीचे जाएगा, क्योंकि ऐसा कोई ट्रेंड दिख नहीं रहा है कि हमारा रैंकिंग सुधर रहा हो। और इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि आप 2014 से 2020 तक का रैंकिंग को देख सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। और दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, और अगर चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।